तो सबसे पहले कागज के बहुत सारे टुकड़े को अच्छी तरह से मोड़कर कुछ इस तरह एक ब्लूगन से चिपका दिया जाता है और फिर कागज के मजबूत टुकड़े पर ब्लूगन से लेप लगा देंगे, फिर उसे कागज के ऊपर चिपका दिया जाता है और फिर कार्डबोर्ड के गते से सिर खोपड़ी आदि की डिजाइन दी जाती है। कुल मिलाकर कागज से जानवर का कच्चा आकार बना लेंगे। उससे पहले हम कौन सा जानवर बनाने वाले हैं अपना दिमाग लगाकर कमेंट में बताओ। तो फिर कागज से दो कान को डिजाइन बनाकर ब्लूगन से चिपका दिया जाता है और फिर एक कागज से जानवर के सभी छोटे मोटे गैदों को भरा जाता है। उसके बाद एक कांच के गोल टुकड़े पर जानवर के लिए आंख बनाई जाती है जो कि बहुत ही सुंदर है। उसके बाद उसे सीमेंट से अच्छी तरह चिपका देंगे, फिर बचे हुए मुंह पर कागज के टुकड़े चिपका देंगे, फिर एक नाक की डिजाइन को चिपका दिया जाता है और फिर एक बरस से कागज को ग्लू से चिपका दिया जाता है। फिर कागज से बड़ी सावधानी से जानवर के चारों पैर बनाए जाते हैं और बिना कोई मिस्टेक के कागज के सभी पैर को मजबूत किया जाता है। उसके बाद पैर पर नाखून बनाकर कुछ इस तरह पूरे पंजे को बना लेंगे, फिर कागज से एक पूंछ बनाकर पूंछ को लगा देंगे। फिर तो अभी तक आपने कमेंट में नहीं बताया कि हम क्या बनाने वाले हैं, इसे देखो नहीं समझे। अरे भाई हम एक बिल्ली बनाने वाले हैं, अब समझ आया। तो फिर बिल्ली के पूरे शरीर को ग्लू से पतले पतले कागज लगाकर सॉफ्ट किया गया है और फिर अब भारी आती है प्यारी सी बिल्ली के ऊपर कलर करने की। तो हम फटाफट कलर करते हैं, तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और आपने भी कभी अपने घर में छोटी सी सुंदर बिल्ली पाली है कमेंट में बताओ। तो फिर कलर करने के बाद तैयार है आपके सामने एक गजब की डिजाइन वाली सुंदर बिल्ली। क्या हुआ नहीं दिखी तो भाई लोगों बिल्ली को दिखा दूं। एक दो तीन अच्छी लगी डेकोरेट बिल्ली? अगर हाँ तो वीडियो को शेयर करना ना भूले। Love you so much video को एंड तक देखने के लिए।